दोस्तों आप देख रहे हैं latest launch T V S XL hundred B S six twenty twenty one model और ये Heavy Duty मॉडल है, यानी इसमें आपको दो वेरिएंट्स आते हैं, एक कंफर्ट एक Heavy Duty. तो ये Heavy Duty वाला आपके सामने है जिसमें आपको पेलोड कैपेसिटी अच्छी मिल जाती है और उसी के साथ इसकी जो सीट है वो आप रिमूव भी कर पाएंगे और आपका जो कंफर्ट होता है वो आप नॉर्मल कम्यूटिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं T V S XL hundred heavy duty के बारे में, उसकी Price, Mileage, features, spec सब के बारे में बात करूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब, आपका स्वागत है एक बार फिर से एक नए कमाल धमाल में साथ वीडियो में। नाम मतलब आप देख रहे हैं IndiGenuine Auto YouTube channel. दोस्तों बिना किसी विलंब के आइए करते हैं प्रारंभ। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा भी उसके एडवांटेजेस क्या हैं, किस वजह से आप इस बाइक को कंसीडर कर सकते हैं।
तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके लुक्स और डिज़ाइन से। तो जैसा कि आप इस बाइक को फ्रंट से देख सकते हैं, फ्रंट में एक राउंडेड हेडलैम्प मिल जाएगी आपको और ये जो हेलोजन हेडलैम्प है इसके साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे क्रोम की फिनिश आपको मिलेगी इसके चारों तरफ हेडलैम्प के ऊपर, और इसका जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर है वो आपको बल्ब मिलेगा। क्वालिटी की बात करूँ तो क्वालिटी डिसेंट मिलती है जिस हिसाब से आपकी प्राइसिंग है। फ्रंट में देखेंगे तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन के साथ ये बाइक आएगी और उसके ऊपर एक फोर्क बूट का इस्तेमाल किया गया है जिससे सस्पेंशन जो है उसमें धूल मिट्टी ना पड़े और उसकी लाइफ थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए। ग्राफिक्स का इस्तेमाल यहाँ काफ़ी अच्छा किया गया है और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं i touch start लिखा गया है, यानी यहाँ पे आपको सेल्फ स्टार्ट मिल जाएगा। xl 100 उसके नीचे Heavy Duty की ब्रांडिंग मिल जाती है और ये मरून कलर आप देख रहे हैं इसका। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यहाँ पे आपको जो स्पेस मिलता है उसकी, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको स्पेस मिलेगा और अब इसके फ्लोर बूट स्पेस को भी एक्सटेंड किया गया है जिससे आप बीच में भी कोई सामान लेके आराम से जा सकते हैं। और अगर आप देखेंगे दोस्तों इस बाइक के ओवरऑल पर्पज़ की कि जिसके लिए ये बनी हुई है बाइक, तो आपके ये मोस्टली यूज़ होती है Heavy Duty पर्पज़, जैसा कि इसमें लिखा गया है, यानी सामान ढोने के लिए। और राइट साइड में देखेंगे तो xl 100 लिखा है, उसके नीचे Heavy Duty E T F I यानी इको थ्रस्ट फ्यूल इंजेक्शन। अब इको थ्रस्ट फ्यूल इंजेक्शन से दोस्तों होता है कि जो Mileage है बाइक की या स्कूटी की, जो आपका TVS कंपनी ने ऐड किया हुआ है अभी फ़िलहाल अपनी हर स्कूटर्स, बाइक और इस जिसको हम कहते हैं बिग की, तो इन सब में जो है ऐड कर दी गई है और यहाँ पे इससे Mileage जो है वो 15% तक बढ़ जाती है। फ्रंट में इसके फोक पे रिफ्लेक्टर मिल जाएगा। और फ्रंट टायर की बात करता हूँ तो 2.5 सेक्शन का 16 इंच का फ्रंट व्हील और 2.5 सेक्शन 16 इंच का रेयर व्हील मिलता है, जो कि स्पोक व्हील के साथ आते हैं। जो फ्रंट में सस्पेंशन है दोस्तों वो उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इंडियन राइडिंग कंडीशन के हिसाब से वो एडजस्ट है। और जो आपको रेयर में सस्पेंशन मिलता है दोस्तों वो है swing arm with hydraulic shocks. तो रेयर सस्पेंशन की क्वालिटी आपको यहाँ पे बेहतरीन मिलेगी। और रेयर में भी जो आपको व्हील्स मिलते हैं वो 16 इंच के ही मिलते हैं और स्पोक व्हील के साथ ये भी आता है। इसका exhaust complete blacked out exhaust है। और रेयर से देखेंगे तो रेयर में आपको एकदम सिंपल स्लीक सा मिलता है, जहाँ पे मेटल का इस्तेमाल पीछे किया गया है और इसका मडगार्ड आप नीचे से देख सकते हैं मरून कलर का, जो कि एक्सटेंड होता है।
पीछे जो आपकी टेल लैम्प दी गई है दोस्तों वो आपको बल्ब मिल जाएगी और टर्न सिग्नल इंडिकेटर्स भी बल्ब हैं। यहाँ पे इसके नीचे एक रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल किया गया है और आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं यहाँ पे, उसकी भी स्पेस आपको मिल जाएगी। और पीछे से देखेंगे तो यहाँ पे रैक्स का इस्तेमाल किया गया है जो कि लोहे के हैं, तो यहाँ पे आप काफ़ी सारी चीज़ें बांध के लेके जा सकते हैं। और ये जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि रेयर की जो सीट है उसको भी रिमूव आप कर सकते हैं। जो यहाँ पे सीट क्वालिटी, सीट कंफर्ट मिलती है वो आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले चलिए बात करते हैं हम इसके इंजन परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पे आपको 99.7 सीसी का 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर इंजन मिलता है जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 4.4 पीएस की एट 6000 आरपीएम और मैक्सिमम टॉर्क ये प्रोड्यूस करता है 6.5 न्यूटन मीटर एट 3500 आरपीएम। तो यहाँ पे जैसा कि आप इसके टॉर्क को देख सकते हैं, यहाँ पे 6.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क है, पर जो ये टॉर्क आता है वो 3500 आरपीएम पे ही आता है, यानी लो एंड में आपको ज़्यादा टॉर्क इसमें देखने को मिल जाता है और इसी वजह से इसको पुलिंग के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। हैवी लोड भी आप इस पर दे सकते हैं। यहाँ पे जो स्विच क्वालिटी, स्विच फिनिश मिलती है वो आपको अच्छी मिलेगी। लेफ्ट साइड में देख सकते हैं तो यहाँ पे आपको अपर डिपर स्विच मिल जाती है, उसके नीचे टर्न सिग्नल इंडिकेटर स्विच और उसी के नीचे आपको हॉर्न स्विच मिल जाएगी। राइट साइड में चलिए मैं बताता हूँ आपको यहाँ पे क्या क्या मिलता है। तो देखिए राइट साइड में आपको इसमें इंजन किल स्विच भी दिया हुआ है और उसी में इंटीग्रेटेड है इसका सेल्फ स्टार्ट बटन। तो रेड कलर का आपको जैसा कि नज़र आ रहा है, आप यहाँ से इंजन को स्विच ऑफ भी कर पाएंगे। तो नीचे आप जैसे ही दबाएंगे वैसे ही आपका इंजन वो है स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगी। और यहाँ पे स्पीडोमीटर और ट्रिप मीटर ही आपको दिया गया है और उसके राइट साइड में आप की लगा सकते हैं। हैंडल बार के ऊपर एक छोटे से पाइप का भी इस्तेमाल किया गया है जो कि इसको सपोर्ट देने के लिए इस्तेमाल करी गई है। तो ओवरऑल अब हम बात करते हैं दोस्तों इस बाइक के डायमेंशंस की। तो यहाँ पे आपको जो कर्व वेट इस बाइक का मिलता है वो मिलेगा 88 केजी का। ओवरऑल लेंथ जो इसकी है दोस्तों वो है 1895 मिलीमीटर,
विड्थ है 670 मिलीमीटर की।
जो इसकी हाइट है दोस्तों वो है 1077 मिलीमीटर की। व्हील बेस यहाँ 1228 मिलीमीटर्स का है और ग्राउंड क्लियरेंस है 158 मिलीमीटर्स की। सीट हाइट इस बाइक की है 787 मिलीमीटर की। जो यहाँ पे चेचिस टाइप दी गई है वो welded tubular step through construction, यानी काफ़ी अच्छी जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, जो इसकी चेचिस है और मजबूत काफ़ी आपकी होने वाली है। अब हम बात करते हैं दोस्तों इस बाइक के Mileage की। तो यहाँ पे जो ये आपको Mileage देती है दोस्तों वो 80 प्लस आराम से दे देगी, वहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। इस बाइक में फ्रंट एंड रेयर दोनों में आपको ड्रम ब्रेक मिलता है जिसकी साइज है 110 मिलीमीटर्स की। और यहाँ पे जो आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा तो आपको नहीं मिलेगी, 4 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ई टी एफ I add हो जाने की वजह से तो यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको अमाउंट में फ्यूल जो है वो आपकी जो टंकी है उसमें रखना ही पड़ेगा, क्योंकि इससे आपका इंजन जो है वो लॉन्ग लास्टिंग चलता रहता है और वहाँ पे फ्यूल पंप में कोई ख़राबी नहीं आती है। पेलोड कैपेसिटी है इस बाइक की 130 केजी की। अब हम बात करते हैं किन लोगों के लिए ये बाइक बनी हुई है और किसको इस बाइक को परचेज़ करना चाहिए। तो अगर आपको कोई ऐसी बाइक चाहिए जो कि बजट फ्रेंडली बाइक हो, Mileage काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन दे और ये हर प्रकार के काम के लिए आप इसका इस्तेमाल कर पाएँ, चाहे आप इसको कहीं पे लेके आइए जाइए, कम्यूटिंग कीजिए, या फिर आप अगर किसी बिज़नेस में हैं, आपको कई सामान लाद के लेके जाना रहता है, तो आप इसका उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो आई स्टार्ट वेरिएंट है दोस्तों, अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करता हूँ तो एक्स शोरूम प्राइस ये तकरीबन 48,000 के आसपास और और ऑन रोड प्राइस जो इसकी पड़ जाती है वो तकरीबन पड़ जाती है 59,000 के आसपास। और यहाँ पे इसके जो एडवांटेजेस हैं दोस्तों, सबसे पहला एडवांटेज ये है कि ये आपकी काफ़ी सस्ती बाइक है और इसकी प्राइसिंग जैसा कि मैंने बताया, अगर आप कंपेयर करेंगे अदर जो अवेलेबल हैं 100 सीसी की बाइक्स मार्केट में, उन सबसे काफ़ी ज़्यादा कम मिलेगी। दूसरा क्या है कि दूसरा ये आपकी Heavy Duty वेरिएंट है। यहाँ पे जो लो एंड टॉर्क मिलता है, जो टॉर्क आता है वो आपके कम आरपीएम पे मिलता है, तो जिसकी वजह से इसकी पुलिंग कैपेसिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है। और बीइंग अ 100 सीसी बाइक तब भी इसकी पुलिंग कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, क्योंकि यहाँ पे लो एंड टॉर्क काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलता है, जिसकी वजह से ये पेलोड कैपेसिटी जो इसकी है वो इंक्रीज़ हो जाती है। ये जो है तकरीबन 130 केजी तक का वेट लेके आराम से जा सकती है और इससे ज़्यादा भी आप इस पर लेके जा सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग लेके जाते भी हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसके नेक्स्ट एडवांटेज की। तो नेक्स्ट एडवांटेज ये है कि इसकी जो मेंटेनेंस है वो आपको काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलती है, क्योंकि बीइंग अ 100 सीसी बाइक यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ टेक्निकल पार्ट्स नहीं मिलते हैं, ज़्यादा किसी टेक्निकल चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया गया है। सिंपल बाइक है। यहाँ पे जो इसका जो आपको व्हील मिलता है वो भी स्पोक व्हील मिलता है। और दोस्तों स्पोक व्हील आपको यहाँ पे ट्यूबलेस टायर नहीं मिलता है। एक तो रीज़न हो सकता है इसकी प्राइसिंग, दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि स्पोक व्हील होते हैं आपकी ज़्यादा मजबूत अगर आप उसको कंपेयर करते हैं किसी अलॉय व्हील से, क्योंकि यहाँ पे स्पोक्स होते हैं, अलग अलग स्पोक्स होते हैं, यानी कई स्पोक्स का इस्तेमाल किया रहता है, तो जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जो उसकी स्ट्रॉन्गनेस होती है वो बहुत ज़्यादा होती है अगर आप उसको कंपेयर करेंगे अलॉय व्हील से। इसलिए देखिए ऑफ रोडिंग बाइक्स में स्पोक व्हील का इस्तेमाल होता है। तो स्पोक व्हील है तो वहाँ पे ट्यूब वाला टायर आपको मिलेगा, स्पोक व्हील के साथ ट्यूबलेस टायर नहीं आते हैं। तो यहाँ पे टायर्स का भी खर्चा है वो भी आपको कम ही मिलेगा। हालांकि ये है कि ट्यूबलेस टायर्स में ज़्यादा बेटर रहता है कि आपकी हवा जब कभी निकल भी जाती है तो तुरंत वो आपको दिक्कत नहीं देती है, पर प्राइसिंग के हिसाब से आपका ट्यूब वाले टायर भी सस्ते आपको पड़ जाते हैं। अब जो नेक्स्ट चीज़ इसके जो नेक्स्ट एडवांटेज आती है दोस्तों, यहाँ पे जो आपको सीट्स मिल रही हैं, इसमें से जो इसकी पीछे वाली सीट है उसको आप हटा सकते हैं। आप अपने हिसाब से हटा करके वहाँ पीछे आपको एक कंप्लीट रैक मिलेगा और यहाँ पे मेटालिक प्लेट मिलती है, मेटालिक बेस मिलेगा इसके सीट के जस्ट नीचे, जहाँ पे किसी भी प्रकार की बोरी, किसी भी प्रकार का सामान आप लाद के आराम से लेके जा सकते हैं। पीछे देखिए तो यहाँ पे रैक्स भी दिए गए हैं जो कि मेटालिक रैक्स हैं और ये बांधने के लिए सामान वगैरह को काफ़ी अच्छे से कैरी करने के लिए खासा मदद करने वाले हैं।
और इसका जो नेक्स्ट एडवांटेज है दोस्तों, इसकी बिल्ड क्वालिटी, और इसमें जो है सारा मेटालिक पार्ट का इस्तेमाल किया गया है मोस्ट ऑफ the. अगर आप इस बाइक को देखेंगे तो यहाँ पे ये ज़्यादा बेटर चीज़ हो जाती है कि जो बिल्ड क्वालिटी है, जो इसकी स्ट्रॉन्गनेस है, जो इसकी ड्यूरेबिलिटी है इस बाइक की, वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है।
तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भूलेगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।